हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस चैनल में। मेरा नाम है Rv. आज मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ Realme 2 और Nokia 5.1 Plus। इस वीडियो के अंदर हम करेंगे इन दोनों मोबाइल्स का Speedtest और जानेंगे किस mobile के अंदर आपको बेटर स्पीड देखने को मिल जाती है, कौन सा mobile तेज़ है और कौन सा स्लो है। तो अगर आप mobile परचेस करने की सोच रहे हैं नौ से दस हज़ार के आसपास, साढ़े दस हज़ार के आसपास, तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा। मैं आपको बताऊंगा आपको इन दोनों मोबाइल्स में कौन सा ख़रीदना चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। डिज़ाइन वाइज आप देख सकते हैं दोनों ही mobile बहुत ही ज़्यादा शानदार हैं। Realme 2 आता है नौ हज़ार रुपये की प्राइस में और डायमंड लुक के अंदर, बैक साइड पे जो इसका पैनल है डायमंड लुक के अंदर आपको मिल जाता है। इसके अंदर तीन जी बी रैम, बत्तीस जी बी की इंटरनल स्टोरेज आपको मिल जाती है। Nokia 5.1 Plus आता है दस हज़ार पाँच सौ रुपये की वैल्यू में और आपको इसका बैक पैनल काफ़ी ज़्यादा ग्लॉसी देखने को मिल जाता है। दोनों ही mobile में बैक साइड पर आपको ब्रांडिंग मिल जाती है नोकिया की और रियलमी की। इसके अलावा दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको डुअल कैमरा देखने को मिल जाते हैं। लुक आप देख सकते हैं, कैमरा एंगल आपको लेफ्ट साइड पे ऊपर की तरफ आपको Realme 2 में कैमरा मिल जाता है, उसके बराबर में फ्लैश और बीच में फिंगरप्रिंट स्कैनर। दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको नॉच देखने को मिल जाती है। नोकिया की जो नॉच है थोड़ी बड़ी है और Realme 2 की जो नॉच है वो एवरेज है, ज़्यादा छोटी भी नहीं है, ज़्यादा बड़ी भी नहीं है। चलिए देख लेते हैं इन दोनों ही मोबाइल्स की बेजल्स को। तो डिस्प्ले में बेजल्स जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा छोटी दी गई हैं दोनों ही मोबाइल्स में। नोकिया के अंदर आपको ब्रांडिंग मिल जाती है बेजल्स के अंदर और Realme 2 के अंदर बेजल्स जो है प्लेन है। बाकी Realme 2 की भी बेजल्स काफ़ी ज़्यादा छोटी आपको देखने को मिल जाती है। बैक साइड से आप देखेंगे तो दोनों ही mobile काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लग रहे हैं, दोनों ही में फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिल जाता है। Realme 2 की जो डिस्प्ले है वो है 6.2 इंचेस की और नोकिया की डिस्प्ले है 5.8 इंचेस की। दोनों ही मोबाइल्स में आपको बत्तीस जी बी की इंटरनल स्टोरेज मिल जाती है और तीन जी बी रैम देखने को मिल जाती है। यूज़र इंटरफेस आप देख सकते हैं दोनों ही mobile का किस तरीके का है। नोकिया के अंदर आपको स्टॉक एंड्रॉयड मिल जाता है, Realme 2 के अंदर आपको मिल जाता है कलर ओएस वर्जन 5.1। चलिए मैं दोनों की सेटिंग्स ओपन करके आपको दिखा देता हूँ डिटेल लुक इनकी स्पेसिफिकेशंस के बारे में और इनके अंदर आपको कौन सा एंड्रॉयड का वर्जन मिल जाता है। तो जैसे ही हम जाते हैं अबाउट फ़ोन के अंदर आपको देखने को मिल जाती है इनकी स्पेसिफिकेशंस, आप पढ़ सकते हैं। बाकी ओरियो 8.1 दोनों ही mobile के अंदर आपको लेटेस्ट वर्जन मिल जाता है एंड्रॉयड का। आप देख सकते हैं किस तरीके का लुक लग रहा है दोनों ही मोबाइल्स में। आपको थोड़ा हैंडी mobile मिल जाता है 5.8 इंचेस में नोकिया, और अगर आपको बड़ी डिस्प्ले ज़्यादा पसंद है तो आपको Realme 2 6.2 इंचेस की डिस्प्ले के साथ ज़्यादा बेटर रहेगा। चलिए तो क्लोज लुक देख लेते हैं इन दोनों ही mobile की नॉच पर। तो Realme 2 के अंदर आपको मिल जाता है कैमरा सेंसर ईयरपीस नॉच के अंदर, और यही चीज़ आपको देखने को मिल जाती है नोकिया के अंदर। नॉच की वजह से और बेजललेस डिस्प्ले होने की वजह से दोनों ही mobile की डिस्प्लेज जो है बहुत ही ज़्यादा प्यारी लग रही हैं, बहुत अच्छी लग रही हैं लुकिंग वाइज। अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा आपको कौन से mobile की डिस्प्ले ज़्यादा बेटर लगी।
चलिए इन दोनों ही मोबाइल्स का Speedtest स्टार्ट करते हैं और दोनों ही mobile की जब मैं पावर की प्रेस करता हूँ रीस्टार्ट करने के लिए तो नोकिया में आपको परफॉर्मेंस ज़्यादा बेटर मिल जाती है। काफ़ी ज़्यादा पहले जो है ऑप्शन आ जाता है रीस्टार्ट का। बाकी रीस्टार्ट का ऑप्शन आपको Realme 2 के अंदर नहीं मिलता है। तो अब चलिए स्विच ऑफ कर देते हैं दोनों ही मोबाइल्स को और देखते हैं रीस्टार्ट करके कि किस mobile की स्पीड आपको ज़्यादा बेटर देखने को मिल जाती है। तो जैसे ही मैं पावर की प्रेस करता हूँ इन दोनों mobile को स्टार्ट करने के लिए तो रिस्पॉन्स जो मुझे मिलता है वो रियलमी में ज़्यादा पहले मिल जाता है नोकिया के कंपैरिजन में। बाकी इतना ज़्यादा टाइम डिफरेंस इन दोनों mobile के अंदर नहीं था। अब देख लेते हैं कौन सा mobile कितना ज़्यादा टाइम लेता है। तो जब हम बूट करते हैं इन मोबाइल्स को तो आप देख सकते हैं रियलमी किस कुछ इससे लिखा हुआ आता है और नोकिया की कुछ ब्रांडिंग इस तरीके से आपको देखने को मिल जाती है। बाकी 13 प्लस टू मेगा पिक्सल का रियर कैमरा डुअल कैमरा आपको मिलता है Realme 2 के अंदर और 13 प्लस फाइव मेगा पिक्सल का आपको डुअल कैमरा मिल जाता है Nokia 5.1 Plus के अंदर। और जैसा कि आपने देखा दोनों ही mobile जो है बिल्कुल एक साथ, थोड़ा सा टाइम डिफरेंस रहा एक दूसरे में, बाकी इतना ज़्यादा टाइम डिफरेंस नहीं है जो कि बहुत ज़्यादा टाइम डिफरेंस हो। एक साथ ओपन हो गए। चलिए कुछ एप्लीकेशंस के बेस पर देखते हैं कौन सा mobile में आपको ज़्यादा बेटर परफॉर्मेंस मिलती है। तो जैसे ही मैं ओपन करता हूँ कैंडी क्रश गेम को दोनों ही मोबाइल्स में, तो आप देख सकते हैं ओपन हो चुके हैं एक साथ। बाकी Nokia 5.1 Plus के अंदर ये गेम ज़्यादा पहले ओपन हो गया Realme 2 के कंपैरिजन में, और तकरीबन 3 से 4 सेकंड का फ़र्क रहा इस गेम के अंदर। और ग्राफिक्स का डिफरेंस आप देख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट गेम की तरफ बढ़ते हैं लूडो किंग को, और देखते हैं किस में बेटर स्पीड मिलती है। तो ग्राफिक्स का डिफरेंस इन दोनों गेम्स के अंदर भी ज़्यादा देखा जा सकता है। बाकी अब देखते हैं किस mobile के अंदर ज़्यादा पहले लोडिंग हो जाती है। तो इस गेम के अंदर भी Nokia 5.1 Plus के अंदर लोडिंग ज़्यादा पहले हो गई और थोड़ा सा टाइम डिफरेंस रहा इस गेम के अंदर Realme 2 के कंपैरिजन में। चलिए अब ओपन करते हैं सबवे सर्फर गेम को। ये थोड़ा सा हैवी गेम है और लोडिंग ज़्यादा होती है इस गेम के अंदर। अब देखते हैं किस mobile में ज़्यादा पहले ओपन हो जाता है ये गेम। बाकी ग्राफिक्स का डिफरेंस इन दोनों मोबाइल्स के अंदर इस गेम के अंदर भी देखा जा सकता है। तो लोडिंग काफ़ी ज़्यादा फास्ट हो रही है Nokia 5.1 Plus के अंदर और हो चुकी। अब देखते हैं कितना ज़्यादा टाइम डिफरेंस देखने को मिलता है Realme 2 के कंपैरिजन में। तो तकरीबन आपको 3 से 4 सेकंड का फ़र्क इस गेम के अंदर भी देखने को मिल जाता है। Nokia 5.1 Plus जो है ज़्यादा फास्ट चल रहा है। चलिए आपको मैं ग्राफिक्स भी दिखा देता हूँ। गेम प्ले करने के बाद आप देख सकते हैं किस mobile के ग्राफिक्स आपको ज़्यादा बेटर देखने को मिल जाते हैं। ये चीज़ मुझे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा आपको कौन से mobile के ग्राफिक्स ज़्यादा बेटर लगे। 1.8 गीगाहर्ट्ज़ का ऑक्टा कोर प्रोसेसर स्नैपड्रैगन 450 आपको मिलता है Realme 2 के अंदर, और 2 गीगाहर्ट्ज़ का मीडिया tech का P60 octa core processor आपको मिल जाता है Nokia 5.1 Plus के अंदर। चलिए नेक्स्ट एप्लीकेशन ओपन करते हैं दोनों ही मोबाइल्स में टेम्पल रन 2, और ये थोड़ा सा हैवी गेम है, इसके अंदर देखते हैं ग्राफिक्स की परफॉर्मेंस किस mobile के अंदर ज़्यादा बेटर देखने को मिलती है। तो ओपन हो चुका है दोनों ही मोबाइल्स में एक साथ गेम। बाकी अब लोडिंग देखते हैं किस mobile के अंदर ज़्यादा फास्ट हो जाती है। तो Nokia 5.1 Plus के अंदर भी ये गेम ज़्यादा पहले ओपन हो गया। अब टाइम डिफरेंस देख लेते हैं इस गेम का भी।
तो तकरीबन आपको वही तीन सेकंड के आसपास जो है फ़र्क देखने को मिल जाता है। अब मैं आपको ग्राफिक्स भी दिखा देता हूँ दोनों ही मोबाइल्स में गेम प्ले करने के बाद। तो आप देख सकते हैं डिफरेंस इन दोनों ही मोबाइल्स के अंदर गेम का कितना ज़्यादा आपको देखने को मिलता है, किसके ग्राफिक्स आपको ज़्यादा बेटर लग रहे हैं। और आप देख सकते हैं गेम प्ले हो चुका है दोनों ही मोबाइल्स के अंदर और ग्राफिक्स का काफ़ी ज़्यादा फ़र्क देखने को मिल रहा है दोनों ही मोबाइल्स के अंदर। तीन हज़ार साठ एम एच की बैटरी आपको मिलती है नोकिया के अंदर और बयालीस सौ तीस एम एच की आपको बैटरी मिल जाती है Realme 2 के अंदर। चलिए नेक्स्ट एप्लीकेशन की तरफ बढ़ते हैं और ओपन करके देखते हैं अब उसमें कितना टाइम डिफरेंस आपको देखने को मिल जाता है। तो मिनी मिलिशिया गेम ओपन करके देखते हैं, दोनों ही मोबाइल्स में थोड़ा लाइट गेम है। तो जैसे ही मैंने क्लिक करा इस गेम के ऊपर तो वो भी थोड़ा सा रिफ्लेक्ट हो गया नोकिया के अंदर ज़्यादा पहले। ज़्यादा टाइम डिफरेंस इस गेम के अंदर देखने को नहीं मिलता है दोनों ही मोबाइल्स के अंदर। अब देख लेते हैं नेक्स्ट एप्लीकेशन के अंदर थोड़ी लाइट एप्लीकेशंस ट्राई करके देखते हैं। तो गूगल क्रोम हम ओपन करते हैं या आप रेगुलर यूज़ करते होंगे। तो ये एप्लीकेशन भी दोनों ही मोबाइल्स में एक साथ ओपन हो गई, ज़्यादा टाइम डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है। प्ले स्टोर हम ओपन करके देख लेते हैं दोनों ही मोबाइल्स के अंदर, तो वो भी एक साथ ओपन हो गया। बाकी कुछ और एप्लीकेशंस ट्राई करते हैं लाइट, तो यूट्यूब हमने ओपन करा तो यूट्यूब थोड़ा सा जल्दी जो है Nokia 5.1 Plus के अंदर हो गया। गूगल ड्राइव हम ओपन करके देखते हैं दोनों ही मोबाइल्स के अंदर, और जैसे ही मैं क्लिक करता हूं तो ये दोनों ही मोबाइल्स में ऑलमोस्ट बराबर टाइम में ओपन हो गई। अब देख लेते हैं गूगल मैप्स को, ये आप रेगुलर यूज़ करते होंगे। तो जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ गूगल मैप्स के ऊपर तो परफॉर्मेंस हमें जो देखने को मिलती है दोनों ही mobile में वो थोड़ी सी ज़्यादा स्पीड में हो जाता है Nokia 5.1 Plus के अंदर। और जीमेल ओपन कर लेते हैं तो जीमेल दोनों ही मोबाइल्स में ऑलमोस्ट साथ में ओपन हो गया। अब ट्राई कर लेते हैं कॉल लॉग्स को, ये आप रेगुलर यूज़ करते होंगे। तो क्लिक करते ही कॉल लॉग्स दोनों ही मोबाइल्स के अंदर एक साथ ओपन हो गए। थोड़ा सा जल्दी, थोड़ा सा डिफरेंस रहा, Realme 2 के अंदर ज़्यादा पहले ओपन हो गया। मैसेजेस हम ओपन करके देख लेते हैं दोनों ही मोबाइल्स के अंदर, तो क्लिक करते ही मैसेजेस ज़्यादा बेटर स्पीड में दोनों ही mobile के अंदर खुल जाते हैं। इन बेसिक एप्लीकेशंस के अंदर तो इतना बड़ा इशू नहीं है, इतना ज़्यादा टाइम डिफरेंस आपको देखने को नहीं मिलता है दोनों ही मोबाइल्स के अंदर। कैमरा हमने ओपन करा तो वो भी दोनों ही मोबाइल्स में ऑलमोस्ट साथ में ओपन हो गया। तो ये छोटी एप्लीकेशंस जो हैं बेसिक एप्लीकेशंस, इनमें आपको डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है, जो आप कंफ्यूज्ड हो जाओ कि मुझे कौन सा mobile परचेस करना चाहिए कौन सा नहीं। यूज़र इंटरफेस का आप डिफरेंस देख सकते हैं दोनों ही मोबाइल्स के अंदर किस तरीके का लग रहा है। Realme 2 के अंदर रिसेंट एप्लीकेशंस की विंडोज़ किस तरीके से आ रही हैं और Nokia 5.1 Plus में आपको कैसे देखने को मिल जाता है। बाकी लाइट एप्लीकेशन में तो दोनों ही मोबाइल्स की स्पीड बराबर है, कुछ ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है। और हैवी एप्लीकेशंस के अंदर आपको जो बेटर स्पीड मिलेगी वो तो Nokia 5.1 Plus के अंदर मिलेगी।
अब आप मुझे बताइएगा अपनी नीड के अकॉर्डिंग बैटरी के या कैमरे के या फिर बॉडी डिज़ाइन के, ब्रांड के ट्रस्ट के ऊपर कौन सा mobile आपको ज़्यादा पसंद आया। मैं कोशिश करूंगा नेक्स्ट वीडियो के अंदर इन दोनों मोबाइल्स के कैमरा कंपैरिजन करने की, क्योंकि कैमरा कंपैरिजन के अंदर इन दोनों मोबाइल्स में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस जो है फीडबैक्स आए थे, काफ़ी ज़्यादा आपको देखने को मिल जाता है। कोशिश करूंगा मैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर इसको कवर करने की। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दिएगा, चैनल पर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लिएगा, उसके साथ बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि मेरी वीडियोस की अपडेट्स आप तक पहुंचती रहें। और mobile कौन सा पसंद आया है ये ज़रूर ही बताइएगा कमेंट सेक्शन के अंदर, नोकिया या फिर Realme 2। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर किसी नई अनबॉक्सिंग, Speedtest या फिर कंपैरिजन के साथ। और आपको वीडियो हेल्पफुल लगी तो इसको फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप, फेसबुक पे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.